तेरा साल छोटी अनन्या पांडे को डेट कर रहे हैं आदित्या रोयकापूर वारल हुई रोमांटिक फोटो तो रिष्टा हुआ कन्फरम लेकिन इश्क में बेहत अनलकी रहे हैं आदित्या पाच हसीनाओं से दिल लगाया और हर बार तुड़वाया तो क्या 13 साल छोटी अनन्या के साथ आदित्या की लव स्टोरी को मिलेगा खुश्णु मांजाब जी हाँ इश्क के इमतिहान में पाच बार फेल हो चुकी हैं विद्याबालन की देवर आदित्या रोयकापूर और अब खुद से 13 साल छोटी अनन्या पांडे को डेट कर रहे हैं पिछले साल ही इन दोनों की इश्क की खबरे आम हो रही थी लेकिन दोनों प्यार का इजहार खुलम खुला किये बगैर ही चोरी चोरी चुपके चुपके इश्क लड़ा रहे थे हाला कि अब स्पेन से आई इन दोनों की रोमांटिक फोटो ने इनके इश्क की पोगल खुल दी है जहाँ एक तिरफ लोग अनन्या और अदित्या की लव स्टोरी की चर्चा कर रहे हैं वही कुछ लोग ये भी सोच रहे हैं कि आखिर इस इश्क का अंजाम क्या होगा कहीं 13 साल बड़े बोईफिन आदित्या की साथ अनन्या की लव स्टोरी में पापा चंकी पांटे विलेन न बन जाए कहीं आदित्या की इस रोमांटिक स्टोरी का अंजाम भी उनकी पिछली पाच प्रेम कहानियों जैसा तो नहीं हो जाएगा क्योंकि एक या दो नहीं बलकि पाच बार इश्क में नाकाम हो चके हैं अदित्या चलिए डालते हो इनके फ्लॉप लॉव स्टोरी के ट्राक रिकॉर्ड पर एक नज़र अहाना देउल कॉलेज में प्यार चोड़ा परवान यह उन दिनों की बात है जब आदित्या और अहाना कॉलेज में पढ़ा करते थे आदित्या और अहाना की इस लव स्टोरी के खुलासा रनवीर सेंग ने कॉफी विद करन में किया था खास बात तो यह थी कि हाना ने आदित्या के लिए रनवीर सेंग के साथ ब्रेक अप किया था हलाकि बात में जोब आदित्या पढ़ाई के लिए विदेश गए तब ये लव स्टोरी तम तोड़ गई थी रिया चक्रवर्ती फिल्म के सेट पर पकी लव की खिचडी अपनी आशिकी के किस्तों के लिए मशूर आदित्या रोई कपूर रिया चक्रवर्ती को भी डेट कर चके हैं रिया जब अपनी फिल्म सुनाली केबल की शूटिंग कर रही थी उस वक्त उनका नाम अदित्या रोय कपूर के साथ जुड़ा गया दोनों को कई बार साथ में शॉपिंग और डिनर करते हुए स्पोट किया गया था हलाकि दोनों ने कभी आपने रिष्टी की खबर को कबूला नहीं था और एक दूसरे को सिर्फ अपना चछत दोस्त बताया लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जाता है कि दोनों का रिष्टा दोस्ती से कुछ ज्यादा था मिस्टर कोशल की मिस्स कोशल यानि की केटरीना क्याफ के साथ आदित्य रॉय कपूर की शौर्ट टाम लव स्टोरी ने भी खूप सुरिख्यां बटोरी थी तब केटीन और आदित्या दोनों ने फिल्म फितूर में साथ काम किया था खबरों के अनुसार आदित्या और केटीना एक दूसरी को पसंद करने लगे थे लेकिन उन्होंने कभी इस रिष्टे को पब्लीकली स्वीकार नहीं किया था हलाकि इनके सिर से एश्क का फितूर जल्दी उतर गया था साल 2013 में आई फिल्म आशिकी टूम में आदित्यरोय कापूर और शद्धा कापूर ने एक साथ काम किया था फिल्म पढ़दे पर दोनों की केमिस्ट्री दर्शकों को खुब पसंद आई थी तो वहीं रियल लाइफ में भी इनकी आशिकी के किस्से मशूर होने लगे थे फिल्म की शूर्टिंग के दोरान ही दोनों के दल एक दूसरे के लिए धड़कने लगे थे दोनों अकसर साथ में स्पॉट होते थे लेकिन साल 2016 में आदित्या और श्रधा का ब्रेक अप हो गया था सूपर मॉडल दीवा धवन के साथ भी आदित्या की लव स्टोरी के खूब चर्चे हुए थे हलाकि बाद में आदित्या ने उन्हें अपनी सिर्फ अच्छी दोस्ट बताया था जहाँ एक तरफ लोग अनने और अदित्या की लव स्टोरी के चर्चे कर रहे हैं वहें कुछ लोग ये भी सोच रहे हैं कि आखर इस इश्क का अंदाम क्या होगा ब्यूर रिपोर्ट इट्विनिफोर झाल